Hello student, I am Pinal GARASIA from Ashwamegh Vidyalaya. Today in English grammar we are continue our exercise and page take out page number 20. यहाँ पे आपको एक स्टोरी दी गई है और हम वो स्टोरी करने वाले हैं। क्या करना है आपको पता है? Read this story. Replace the naming words in color with he, she, it, they और we. आपको क्या करना है? कलर में जो नेमिंग वर्ड्स दिए गए हैं उनकी जगह आपको क्या रखना है? He, she, it, they और we. First of all we read this story. Okay. Once upon a time, there was a farmer. एक बार क्या है, एक फार्मर होता है। The farmer had three sons. उस फार्मर के तीन यानी थ्री सन्स है। The three sons always fought with each other. वो जो फार्मर के थ्री सन्स हैं वो हमेशा लड़ते रहते हैं। फॉट, फाइट, तो फाइट यानी लड़ना। द फार्मर वॉज अनहैप्पी. उन्हें लड़ता देख फार्मर खुश नहीं था, अनहैप्पी था, सैड था। One day the farmer called the three sons. एक दिन फार्मर ने अपने तीनों सन को बुलाया। The farmer asked them to bring a bundle of sticks. Farmer ने क्या किया, उन्हें स्टिक्स की बंडल मंगवाई। The three sons brought a bundle of sticks. वो तीन सन स्टिक्स का बंडल जो है वो ले आते हैं। The farmer took out a few sticks from the bundle. Farmer क्या करता है, उनमें से थोड़ी लकड़ियाँ बंडल में से निकाल लेता है। And asked each of them to break a stick one by one. फिर क्या कहता है कि आपको क्या करना है, ये बंडल में से जो स्टिक्स निकाली थी वो एक एक करके तीनों को देता है और क्या कहता है, आप उन्हें तोड़ दो। एक बारी बारी से तोड़ दो। बंडल में से सबको स्टिक्स तोड़ने के लिए कहता है। The three sons easily broke the sticks तो एक एक स्टिक्स वो इजीली तोड़ देते हैं। The farmer gave them the bundle of sticks to break फिर फार्मर क्या कहता है? उन्हें पूरा बंडल जो होता है वो ब्रेक करने के लिए कहता है। अब देखिए क्या होता है। The three sons tried but could not break the bundle वो तीन सन्स जो होते हैं फार्मर के, वो बंच को तोड़ने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन वो बंडल को तोड़ नहीं पाते हैं। The farmer taught them that if the three sons stayed together तो फार्मर क्या कहता है कि अगर आप तीन साथ में रहोगे तो nobody will be able to bring any harm to them तो अगर आप सब साथ में रहोगे तो आपको कोई हार्म नहीं पहुँचा पाएगा, आपको कोई तोड़ नहीं पाएगा। अगर आप अलग अलग रहोगे तो आपको हार्म करना इजी हो जाएगा, आपको तोड़ पाएगा। तो अब हम क्या करेंगे? यहाँ पे हम जो रेड कलर में नेमिंग वर्ड्स दिए गए हैं, उनकी जगह हम ही she it दे और वी इनमें से जो भी आएगा वो हम रखेंगे। तो टीचर आपको दो तीन एक्सरसाइज हेल्प करेगी, बाकी का आपको घर पे खुद से ट्राई करना है। Is your homework once upon a time there was a farmer यहाँ किसकी बात हो रही है? फार्मर द फार्मर तो द फार्मर की जगह हम क्या रख सकते हैं? द फार्मर यानी वो एक मेन है मेल नेम है। तो हम यहाँ पे क्या रख सकते हैं? ही हैड थ्री सन्स यहाँ पे हम क्या रखेंगे द फार्मर की जगह पे? He he had three sons okay the three sons always fought with each other तो थ्री सन्स कितने सन है? थ्री तो यहाँ थ्री सन्स के लिए हम क्या रखेंगे? They T H E Y they they always fought with each other right now third the farmer was unhappy तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम? He was unhappy One day the farmer the farmer की जगह he he called the three sons the farmer फिर से तो यहाँ पे हम रखेंगे he he asked them to bring a bundle of sticks. The three sons तो यहाँ पे हम रखेंगे दे. ठीक है, इस तरह आपको बाकी की एक्सरसाइज जहाँ पे आपको red red naming red colour में नेमिंग वर्ड्स दिए गए हैं, वहाँ पे आप क्या लिखेंगे? ही she it दे और वी जो भी यहाँ पे आएगा वो आप यहाँ पे लिखेंगे और ये एक्सरसाइज आप कंप्लीट करेंगे। Thanks for watching और ये आपको आपकी इंग्लिश ग्रामर की नोटबुक में लिखना है। आप पहले ये पैराग्राफ नहीं लिखोगे तो चलेगा, लेकिन आपको ही she it और वी लिख के आपको एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है।